यह कहानी एक व्यक्ति के अनुभवों पर आधारित है जिसने अपने घर में एक भूत के रूप में भयानक घटनाओं का सामना किया। एक बार की बात है, एक युवक नामक है मोहन, जो अपने परिवार के साथ एक बड़े और पुराने घर में रहता था। उसके घर के पास एक पुरानी कब्रस्तान भी थी, जिसमें बड़े भयंकर पुराने समय के रहस्यमय अतीत के साक्षी होते थे। एक दिन मोहन को लगता है कि उसके घर में कुछ अजीब बातें हो रही हैं। रात को उसे अनिद्रा होती है और वह अक्सर आवाजें सुनता है। धीरे धीरे वह यह अनुभव करता है कि उसके घर में कोई भूत है, लेकिन क्या यह सच है या वह केवल अपनी मनोदशा का शिकार हो रहा है, यह उसे समझ नहीं आता। एक रात जब वह अकेला अपने कमरे में था, वह एक विशेष आवाज सुनता है। धीरे धीरे वह उस आवाज का पीछा करता है और उसे बंद रहे कमरे की तरफ ले जाता है। जब वह कमरे में पहुंचता है तो उसे देखते हैं कि वहां कुछ नहीं है, लेकिन वह आवाज आती रहती है। फिर उसने विचारा कि यह आवाज शायद किसी भूत की हो सकती है। उसने एक पुरानी किताब खोजी और पढ़ा कि इस भूत का नाम मोनिका था, जो कभी उसी इलाके में रहती थी और उसे चुपचाप अपने वश में कर लेती थी। मोहन को बहुत डर लगता है, लेकिन वह उस आवाज को रोकने के लिए निर्धारित हो जाता है। उसने एक पुरानी पूजा की थाली ली और मोनिका के सामने आकर उसे शांत करने का प्रयास किया। धीरे धीरे आवाज और उसकी परेशानी घटती जाती है। आखिरकार मोनिका का भूत उसे छोड़कर चला जाता है। इसके बाद से मोहन का जीवन फिर से सामान्य होता है, लेकिन वह हमेशा याद रखता है कि किस तरह वह ने अपने डर का सामना किया और उसे पराजित किया। समय बीतते हुए मोहन का भूत से मुकाबला उसे एक महत्वपूर्ण सीख देता है। वह समझता है कि डर से नहीं भागना चाहिए, बल्कि उसे सामना करना चाहिए। धैर्य, निष्ठा और शक्ति के साथ वह ने अपने भय को परास्त किया और उसे हराया। मोहन की यह कहानी हर किसी को यह बात याद दिलाती है कि जीवन में विभिन्न प्रकार के चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन हमें हिम्मत और साहस दिखाने की जरूरत होती है। अंततः संघर्षों से बढ़कर हमारी महानता का संजीवनी उपाय होता है। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें किसी भी भय के सामने डरने की जरूरत नहीं है, बल्कि हमें उसका सामना करना चाहिए और अपनी शक्तियों का उपयोग करके उसे परास्त करना चाहिए। जीत की खुशी और सफलता का आनंद उससे कहीं अधिक महत्वपूर्ण होता है। सही कहा, जीतने का अनुभव और स्वाभाविक तौर पर सामना करने की क्षमता व्यक्ति को आत्मविश्वास और संजीवनी शक्ति प्रदान करता है। जब हम अपने डरों का सामना करते हैं तो हमें नए संभावनाओं और संदेशों का सामना करने का अवसर मिलता है।
इस साहसिक कदम से हमारे जीवन के साथ हमारे साथ ही हमारे चारों ओर के लोगों के जीवन पर भी गहरा प्रभाव पड़ता है। अच्छी बात यह है कि हम सभी एक दूसरे से सीख सकते हैं। मोहन की कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि कभी-कभी डर को नकारना और सामना करना उतना ही महत्वपूर्ण होता है जितना कि उसे हराना। और जब हम अपने डरों को चुनौती देते हैं तो हम अपने आप को एक नए स्तर पर ले जाते हैं, जो हमें अपने लक्ष्यों और सपनों की दिशा में अग्रसर बनाता है।